पोको के F6 के लिए फाइनली फर्स्ट अपडेट आ चुका है android 16 के सपोर्ट के साथ HyperOS का। और आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि जो फर्स्ट android 16 update है हमारे डिवाइस के लिए, इसके साथ क्या कुछ आपको देखने को मिलता है, ताकि आप डिसाइड कर पाओ कि इसे अभी ट्राई करना चाहिए या फिर नहीं। वीडियो अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो Subscribe, ताकि ऐसे हेल्पफुल अपडेट्स आपको मिलते रहे इस डिवाइस से रिलेटेड और बाकी अदर डिवाइस से रिलेटेड। वॉलपेपर चाहिए तो मेरे telegram वॉलपेपर चैनल पे मिल जाएगा, जहां से आप इसे डाउनलोड करके Xiaomi dynamic AI wallpaper का यूज करते हुए चेंज कर सकते हो। android 16 की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो वर्जन मैं यूज कर रहा हूँ HyperOS का वो है 2.0.25427.1। और यहाँ पे अगर हम आते हैं डिटेल एंड इन्फो में तो आपको लास्ट में लिखा हुआ मिल जाता है जो कि DPP Android 16 है, 4 मंथ का सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिल जाता है। स्मूथनेस की बात करें तो स्मूथनेस काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिलता है, लेकिन हाँ फर्स्ट टाइम यूज करोगे तो हल्का फुल्का आपको स्टटर कहीं कहीं नजर आ जाएगा। यहाँ पे आपको android 16 के साथ बाय डिफॉल्ट लाइका कैमरा 6.1 कह लो या HyperOS 3 या जो कहना है वो कह सकते हो, लेटेस्ट वाला कैमरा यहाँ पे आपको मिल जाता है, जिससे रिलेटेड मैंने ऑलरेडी वीडियो दिया था कि इसे कैसे एक्टिवेट करना है। तो ये आपको यहाँ पे android 16 में बाय डिफॉल्ट मिलने वाला है, जहाँ पे कई सारे फीचर्स ऐड किए गए हैं जो कि आपको पसंद आएगा, तो इसका आप यूज कर सकते हो। साथ साथ यहाँ पे जो आइकन दिए गए ना सिस्टम के, ये थोड़े से मोर रिफाइन हुए हैं पहले के कंपैरिजन में, जो कि आपको काफ़ी अच्छे लगने वाले हैं। बट अभी तो शायद ही आपको नज़र आएगा इस वीडियो में, क्योंकि जब एडिटिंग होगी, कलर ग्रेड वगैरह होगा, कुछ कलर ऐड होगा, तो इसके कलर शायद में भी चेंज हो जाएंगे। लेकिन जब आप इसे पर्सनली यूज करोगे तो आपको दिखेगा कि हाँ आइकन थोड़ा सा पहले से रिफाइन हुआ है। साथ साथ यहाँ पे Xiaomi का जो AI वाला फीचर्स है चाइना वाला, वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी सही तरीके से काम करता है। बट अफसोस की बात ये चाइना में है तो आपके ये काम का रहता नहीं है। लेकिन हाँ इसका जो वर्किंग स्टाइल है वो थोड़ा डिफरेंस आए, और जो भी चीज़ आप यहाँ पे सर्च करके निकालोगे ना, वो यहाँ पे पूरा का पूरा वाटरमार्क के रूप में जो आपको रिजल्ट शो करता है कि भाई मैंने ही सर्च करके लिया है, इस पर कोई और उंगली नहीं उठा सकता, कुछ इस तरीके से जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। तो ये चीज़ भी यहाँ पे सही है, बट आपको समझ में आना चाहिए, या फिर आप गूगल लेंस का यूज करते हुए देख सकते हो कि क्या ये सही बता रहा है या फिर गलत बता रहा है, और इसे आप यहाँ से इस तरीके से बुलवा सकते हो। तो काफ़ी सही तरीके से ये है जो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। बाकी हम बात हैं सेटिंग के अंदर, तो यहाँ पे यूआई के मामले में कुछ भी नया आपको देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि भाई Xiaomi की हमेशा से एक ही आदत है, बस एंड्रॉयड का नंबर चेंज कर देते हैं, वर्जन का नंबर चेंज करते हैं और कुछ नया ऐड करके नहीं लाते। लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें मैंने नोटिस करी है जो कि android 16 में आपको नई देखने को मिलती है। जैसे कि देखो यहाँ पे face data and lock screen का नाम जो कि पहले थोड़ा डिफरेंट था, अभी चेंज हो चुका है। दूसरा अगर आप आते हो यहाँ पे, कहाँ पे भाई हमारा ये डिस्प्ले के अंदर और यहाँ पे रीडिंग मोड के अंदर, तो आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे आई हेल्थ नोटिफिकेशन का एक नया ऑप्शन, जो कि आपको जो नोटिफिकेशन देगा कि भाई आप ज़्यादा यूज कर रहे हो, फ़ोन से दूर हो जाओ ताकि आपकी आंखें खराब ना हो। तो ये चीज़ आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हो और इसे ऑन कर सकते हो, जो कि अच्छा है। बाकी ये सारी सेटिंग आपको सिमिलर देखने को मिलती है, इसमें कोई भी चेंज नहीं हुआ।
अनदर यहाँ पे एक और चीज़ मैंने नोटिस की है चेंज, वो है आपके सेटअप के टाइम पे नज़र आता है। जब आप सेटअप करोगे तो लॉक स्क्रीन सेट करने का जो यूआई है ना, ये कुछ इस तरीके से नज़र आता है, जो कि पहले थोड़ा डिफरेंट देखने को हमें मिलता था। तो यहाँ पे भी ये आपको बदलाव दिखाई देगा। बाकी Control Center में अभी तक कोई भी चेंज नहीं हुआ है, लेकिन मे भी जब तक पब्लिक रूप से हर जगह रिलीज होने लग जाए तो शायद चेंज हो, बट अभी के टाइम पे कुछ खास यहाँ पे नज़र नहीं आता। पे सारे फीचर्स वही सेम तरीके से आपको काम करते हुए नजर आते हैं, जिसमें आपको दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन हाँ, यहाँ पे जो इफेक्ट्स है वो थोड़े ज़्यादा बेटर लग रहे हैं Android 16 के साथ, जो कि मुझे अच्छा लगा है। अनदर यहाँ पे हम बात करें कुछ नए फीचर्स की, तो ऐसा कुछ भी नया मुझे नोटिस नहीं हुआ है जो कि मैं कहूँ कि हाँ Android 16 की वजह से नया देखने को मिला हो। साथ साथ यहाँ पे जो HyperOS 2.2 के फीचर्स आए थे, जैसे कि कस्टमाइज टॉगल डिस्प्ले, तो ये आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन कर रखा है। लेकिन जो आपको एक और फीचर्स मिलता था लॉक स्क्रीन के अंदर लेफ्ट एंड राइट के शॉर्टकट को चेंज करने का, वो यहाँ पे ऐड नहीं है, मे बी बाद में ऐड हो जाएगा। पर्सनलाइज के अंदर आपको डायनेमिक वॉलपेपर मिल जाता है, जो कि आप यूज कर पाओगे। अगर आप फिंगरप्रिंट के अंदर आते हो तो यहाँ पे नया लुक आपको देखने को मिल जाता है, ये जो कि एनिमेशन वगैरह है, जो कि मे भी आगे चल के हमें ऑफिशियली देखने को मिले हर जगह, बट अभी फिलहाल यहाँ पे नजर आता है Android 16 के अंदर, जो कि आप अपने ऑन स्क्रीन डिस्प्ले यानी इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट पे इसे सेट कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे डायनेमिक का यूज करते हुए जो वॉलपेपर मैंने चेंज कर रखा है ना डायनेमिक के रूप में, वो आप बदल सकते हो। ये आपको मेरे telegram चैनल पे मिल जाएगा। और एओडी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे वही आपको मिलता है लिमिटेड वाला ही, क्योंकि यहाँ पे 10 सेकंड ऑफिशियली रखा गया था, बट मैं यहाँ पे एक पोर्ट वर्जन यूज कर रहा हूँ, जिसकी वजह से यहाँ पे अनलॉक किया गया है, ऑलवेज ऑन वगैरह आप सेट करके यूज कर सकते हो। अनदर साउंड के प्रोफाइल में यहाँ पे मुझे कुछ खास ज़्यादा नया नहीं देखने को मिला, सिवाय एक चीज़ के, वो है Xiaomi हाइपर का एक नया साइन, जो कि ये पहले आपको देखने को नहीं मिलता था और सिर्फ नोटिफिकेशन दिखाई देता था। और जब इसे साइड करोगे तो आपको यहाँ पे इसका एआई का आवाज़ आता है कि शायद ही आपको सुनाई दे रहा होगा, जो कि नॉइज कैंसिलेशन में चला जाएगा। बाकी एडिशनल के अंदर कुछ खास यहाँ पे नया आपको देखने को नहीं मिलता है, तो वही सारी चीज़ें हैं। और स्टिल अभी तक इन्होंने MIUI 14 के टाइम से जो स्क्रीन ऑन टाइमिंग गायब किया है ना, अभी तक ऐड नहीं किया है। Android 16 आ चुका है और ये I don't think कि ऐड करने वाला है इन फ्यूचर, तो ये अभी फिलहाल स्टिल गायब ही देखने को आपको मिलता है। हमारा जो होम लॉन्चर है इसमें कुछ खास नया नहीं है, लेकिन हाँ ये जो स्टैंडर्ड है ना, बीच में ये फीचर्स आया था, फिर इसे हटाकर रो एंड कॉलम में चेंज कर दिया गया और फिर से ये वापस देखने को मिला है। तो एक ही फीचर्स को ये लोग हटाते हैं, ऐड करते हैं, हटाते हैं, ऐड करते हैं, वो चीज़ यहाँ पे आपको नज़र आ जाती है। बाकी विजेट्स वगैरह आपको सेम और सिमिलर देखने को मिलता है, जिसमें कुछ खास चेंज वगैरह आपको दिखाई नहीं देता, तो ये सेम वैसे ही है। तो ये भाई सिर्फ और सिर्फ पोर्ट किया गया, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे पेड वाले विजेट्स देखने को मिलते हैं, अनलॉक नहीं करा गया। और लॉन्चर की सेटिंग की यूआई की बात करें तो यहाँ पे कुछ इसी तरीके से जो कि आप पहले देखते थे वही आपको देखने को मिलता है। रिसेंट वगैरह भी सिमिलर ही आपको देखने को मिलता है। अब रही बात इसका टेस्ट रिजल्ट क्या निकल के आता है, तो मैं आपको दिखाता हूँ ताकि आप डिसाइड कर पाओगे इसे डालना है या फिर नहीं डालना। सेटअप के टाइम पे ये जो लॉक स्क्रीन का यूआई है ये थोड़ा सा डिफरेंट नोटिस होता है, बाकी सब कुछ सिमिलर आता है। ये इसका डिफॉल्ट वॉलपेपर है और इतने सिस्टम डिफॉल्ट ऐप मिल जाते हैं। और कुछ कुछ एप्लीकेशन जब आप इंस्टॉल करें तो कुछ इस तरीके से लिखा हुआ आता है, can't find CPI registration information वगैरह, जो कि आप यहाँ पे एग्जिट कर सकते हो या इंस्टॉल कर सकते हो, आपको इंस्टॉल हो जाता है एप्लीकेशन, कोई दिक्कत नहीं आता। साथ ही साथ यहाँ पे कैमरा मैंने आपको दिखाई दिया, लेटेस्ट वाला आपको देखने को मिल जाता है जो कि सही है। बैटरी ड्रॉप की बात करें तो 44 के बाद मॉर्निंग में आता है 41, जहाँ पे 3% का बैटरी ड्रॉप हुआ है जो कि यहाँ पे भाई डिडक्ट नहीं हुआ, सब कुछ जीरो जीरो है। बाकी यहाँ पे आप देखो चार्जिंग 19 मिनट में 55% हो जाता है जो कि स्पीड में कहूँ अच्छा है। नॉर्मल सीपीयू रिजल्ट काफ़ी सही आया है, चार लाख पाँच हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख उनचास हज़ार जो कि अच्छा खासा है। और यहाँ पे भाई मैंने जैसे परफॉर्मेंस मोड पे डाला और चेंज किया तो यहाँ पे सिमिलर ही रिजल्ट है, कोई खास बिग चेंज नहीं आया। और जब मैंने यहाँ पे गीकबेंच चेक किया तो काफी अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाता है जो कि आप देख सकते हो सिंगल और मल्टी वगैरह। उसके बाद गेमिंग सेटिंग में कुछ खास एक्स्ट्रा मॉडिफिकेशन नहीं किया गया क्योंकि रोम को काफी हद तक सिंपल रखा गया है android 16 के साथ, तो आपको डिफॉल्ट वही सिक्सटी एफपीएस ही मिलने वाला है। लेकिन अनटू स्कोर इस बार थोड़ा बेटर लगा है, जबकि बाकी अदर रोम जितने भी चेक किए ना उसमें 40 से थोड़ा सा नीचे ही रहता है इसके आसपास, लेकिन यहाँ पे ये क्रॉस करता है जो कि अच्छा लगा। और टेम्परेचर भी कंट्रोल में है जो कि 42 ही आया है, तो ये चीज़ भी मुझे यहाँ पे पसंद आई है। बाकी फोटो स्टोरेज भी आपको यहाँ पे लिमिटेड मिलता है, अनलॉक नहीं करा गया है क्योंकि मॉडिफिकेशन यहाँ पे नहीं करी गई है और बाय डिफॉल्ट बस बेसिक ही पास रहता है। तो अगर आप इसे फिक्स करना चाहते हो तो रूट करके पैच डाल के आप फिक्स का ट्राई कर सकते हो क्योंकि बाय डिफॉल्ट ये आपको ऐसे ही देखने को मिलेगा। और एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाता है, डॉल्बी विजन एच डी आर वगैरह का भी सपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ खास मुझे नया देखने को नहीं मिला, तो डिसीजन आपका है कि आप इसे डालना चाहते हो या फिर नहीं डालना चाहते। और इंस्टॉलेशन मेथड वही सेम है हाइब्रिड वाला, बस बैट फाइल को रन करना है और आपको अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। इसके अलावा आपको ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपका बूट कर जाएगा और सेटअप करके यूज कर पाओगे। लेकिन हाँ, इसमें बाय डिफॉल्ट प्ले स्टोर नहीं आता, तो आपको प्ले स्टोर वगैरह है जो इंस्टॉल करना पड़ेगा, एपीके वगैरह, तब जाके आप प्ले स्टोर का बेनिफिट्स यहाँ पे है जो ले पाओगे। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और आप मुझे बताना है कि इस android 16 को देखे कितना ज़्यादा आपको जो हैप्पी फील हो रहा है। ठीक है, मैं मिलता हूँ, बाय।